नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बैक टू स्कूल पर। दोस्तों ईवीएस का कोर्स हम कवर कर रहे थे और ईवीएस के कोर्स में दो चैप्टर मैं पहले ही करवा चुका हूँ। आज हमारा ईवीएस में थर्ड चैप्टर है और हम आज डिस्कस करने वाले हैं पौधे के बारे में। तो जितने भी इंपॉर्टेंट पौधे हैं जहां से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन सभी को, उन सभी की विशेषताओं को एक एक करके आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप लोग बहुत सपोर्ट कर रहे हो वीडियोस को, बहुत प्यार दे रहे हो, उसके लिए आप सभी को thank you. चलिए शुरुआत करते हैं। और आपको पता है ये मेरा यूट्यूब चैनल है सरकारी अध्यापक। आप लोग सर्च करोगे ना सरकारी अध्यापक तो आपको चैनल आ जाएगा। आपको इसको सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको उसको ऑल पर सेट कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैथ्स PEDAGOGY का कोर्स चल रहा है, तो मैथ्स PEDAGOGY का कोर्स भी आप लोग देख सकते हैं। चलिए आगे हमारा पीडीएफ नोट्स हैं आपके लिए बनाए गए हैं। बाल विकास के पीडीएफ नोट्स हैं, आप देख सकते हैं बाल विकास के पीडीएफ नोट्स हैं ये हमारे। इन सभी की पीडीएफ आपको आपके व्हाट्सएप पर प्रोवाइड कराई जाएगी। आपको एक छोटी सी फी देनी है, केवल हंड्रेड रुपीज़ देने हैं। यही मेरा पेटीएम नंबर है, इसी पर आपको पे करना है और उसका स्क्रीनशॉट आपको इसी व्हाट्सएप नंबर पर भेज देना है। वहां पर मैं आपको ये जो बाल विकास के नोट्स हैं मेरे, वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम पौधों के बारे में चर्चा करेंगे। तो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, केवल इंपॉर्टेंट फैक्ट और इंपॉर्टेंट चीजें ही जानेंगे, क्योंकि हम टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, है ना। अब देखिए यहां से पौधे की अगर बात करें तो पौधे के जो पार्ट्स होते हैं वो छह पार्ट्स होते हैं। पौधे में एक तो जड़ यानी कि रूट्स पाई जाती हैं, तना पाया जाता है, टहनी यानी कि ब्रांचेस पाई जाती हैं, उसमें पत्तियां पाई जाती हैं, उसमें फूल पाई जाते हैं, उसमें फल पाए जाते हैं। तो ये कुछ पौधे के पार्ट्स हैं, है ना। और एक जो पत्ती होती है ये उसके पार्ट्स हैं, है ना। पत्तियों में पत्ते की धार पाई जाती है, मध्य रिब जिसको मिड रिब आप बोलते हो, साइड वीन होती है, पेटियोट होती है और पोर्स होते हैं। एक पत्ती में पोर्स होते हैं और ये जो पत्तियों में पोर्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये CO2 लेने में उनकी मदद करते हैं। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। पत्तियों का जो हरा रंग है वो हरे वर्णक के कारण होता है और इस हरे वर्णक को कहते हैं दोस्तों क्लोरोफिल। ये एग्जाम में आपसे बहुत बार पूछा जाता है कि पत्तियों का हरा रंग किस वर्णक के कारण होता है, तो वर्णक का नाम है दोस्तों क्लोरोफिल। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जड़ें जमीन से पानी और खनिज अवशोषित करती हैं। ये चीज आपको पता है कि जो जड़ होती हैं वो जमीन से पानी अवशोषित करती हैं, लेकिन उसके अलावा जो मिनरल्स हैं वो भी एब्जॉर्ब करती हैं जड़ें, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। पत्तियों में जो भी पोर्स छिद्र होते हैं मैंने आपको बता दिया, उसको स्टोमाटा कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टोमाटा। ये पत्तियों की हेल्प करते हैं, पौधे की हेल्प करते हैं CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड लेने में, है ना। तो ये चीज भी आपको पता होगी। पौधे का जो भोजन है वो ग्लूकोज के रूप में होता है। पौधे जैसे हमारा भोजन है तो उनका भोजन ग्लूकोज के रूप में होता है। इसका जो फाइनल फॉर्म बन के होता है उसको स्टार्च कहते हैं।
है ना। उसका जो फाइनल फॉर्म बन जाता है ग्लूकोज का, उसको स्टार्च कहते हैं, है ना। तो ये है पौधों का भोजन, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए आपके पौधे से संबंधित। अब कुछ इंपॉर्टेंट पौधे भी हैं, एक एक करके इन सभी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं आज हम। और आपके सीटेट एग्जामिनेशन के लिए तो रामबाण साबित होगी, क्योंकि एनसीईआरटी के फैक्ट भी मैंने इसमें रखे हैं और एनसीईआरटी के फैक्ट आपके यूपी टेट एमपी टेट में भी पूछे जाने लगे हैं, इसलिए मैंने इनको इसमें रखा है। अब कीटभक्षी पौधे होते हैं कुछ, जो कीटभक्षी पौधे होते हैं, जो कीटों कीड़े मकोड़ों को खाते हैं, वो पुअर इन मिनरल्स होते हैं, यानी कि खनिज उनमें नहीं होते हैं वो, है ना। और कुछ इंसेक्टिवायरस प्लांट्स के बारे में मैं आपको बता दूं, जैसे pitcher plant, Venus fly trap, sundew plant. तो इन तीन पौधे हैं, ये तीन प्लांट्स हैं, इनके नाम आप याद कर लीजिए। ये कीट भक्षी पौधे हैं, pitcher plant, Venus fly trap और सनड्यू प्लांट, है ना। चलिए, कुछ परजीवी पौधे होते हैं, जैसे रेगिस्तानी ओक, आपसे बहुत ज्यादा पूछा जाता है, परजीवी पौधों में ये आता है। और आपके एनसीईआरटी बेस्ड है ये, तो CTET में तो बहुत ज्यादा पूछा जाता है। रेगिस्तानी ओक की अगर बात करें तो इसकी जो जड़ें हैं 30 फीट की गहराई तक होती हैं। इसके तने की लंबाई 10 से 12 फीट होती है। इसके तनों में जल संचित होता है, जल भरा रहता है। वहां के जो स्थानीय लोग होते हैं, जहां पर रेगिस्तानी ओक होता है, वहां के स्थानीय लोग क्या करते हैं, जल संकट अगर वहां पर आता है तो इसका प्रयोग करते हैं, इसकी जड़ों में से, इसके तने में से वो पाइप डालकर, चाकू से पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं। तो रेगिस्तानी ओक आपको पता है रेगिस्तानी इलाकों में होता है, जैसा कि इसका नाम है, है ना। और रेगिस्तानी इलाकों में क्या है, पानी की बहुत ज्यादा कमी होती है, और वहां पर इस स्थानीय लोग फिर वहां के क्या करते हैं कि चाकू से इसके जो तने हैं उसमें पाइप डाल देते हैं और पाइप के जरिए वहां से पानी निकालते रहते हैं, है ना। तो ये रेगिस्तानी ओक की विशेषताएं हैं। आगे बात कर लेते हैं, घटपर्णी पौधे की बात कर लेते हैं, नेपेथेंस इसको कहते हैं। आपके एग्जाम में ये बहुत पूछा जाता है। जो घटपर्णी पौधा है इसको शिकारी पौधा भी कहते हैं, क्योंकि कीड़े मकोड़ों का क्या है, ये शिकार करता है। अब ये प्रश्न 2019 के एग्जाम में भी पूछा गया था कि घटपर्णी पौधा कहां कहां पर पाया जाता है। आपके ऑस्ट्रेलिया में, मलेशिया में और भारत का जो मेघालय राज्य है वहां पर यह पौधा पाया जाता है। जहां नाइट्रोजन की कमी होती है वहां पर भी ये पाया जाता है, तो ये भी एक इसकी विशेषता है। आप इसको याद कर लीजिए कि जहां नाइट्रोजन की कमी होती है वहां पर घटपर्णी पौधा पाया जाता है। जगह के स्थान का नाम पूछे तो ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया और भारत। भारत में भी अगर पूछे कि कहां, तो भारत के मेघालय राज्य में, है ना। ये एक तरह की स्पेशल स्मेल या फिर गंध छोड़ता है, जिससे आकर्षित होकर जो जीव हैं इस पौधे तक आते हैं और ये उनका शिकार कर लेता है। यह प्रकाश संश्लेषण भी करता है। तो अगर आप, अगर आपसे पूछा जाए कि जो घटपर्णी पौधा है उसकी विशेषता नहीं है या फिर है, तो उसकी एक विशेषता है कि यह प्रकाश संश्लेषण भी करता है, फोटोसिंथेसिस भी करता है। तो ये इसकी एक विशेषता है। ये आपने घटपर्णी पौधे के बारे में पढ़ा।
अब यहाँ पर एक पौधा है लाइकिन, ये भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है लाइकिन। ये सहजीवी पौधा है, इसको कवक एवं शैवाल के मध्य जीविता का परिणाम होता है ये, इसलिए ये बहुत ज्यादा पूछा है। जो कवक और शैवाल होते हैं उनके मध्य जो जीवित जीवित जो जैसे जिंदा और मरे हुए के बीच में एक वायरस होता है, जी, जी, मृत और जीवन के बीच की कड़ी, ऐसे ही कवक और शैवाल के मध्य के बीच की कड़ी होती है लाइकिन, है ना। इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। सड़ी गली जहां पर लकड़ियां होती हैं वहां पर यह उगता है। यह वायु प्रदूषण का सूचक है, ये आपको बता देगा कि यहां पर वायु प्रदूषण ज्यादा है, है ना, तो वहीं पर यह उगेगा। यह वातावरण में SO2 की मात्रा को बढ़ने से बढ़ने से यह सूख जाता है, है ना, तो ये भी बात है। SO2 यानी कि स्टोन कैंसर गैस इसको कहते हैं। SO2 sulphur dioxide ये होती है, सल्फर डाइऑक्साइड SO2 को स्टोन कैंसर गैस कहते हैं। तो ये थोड़ी सी अलग इंफॉर्मेशन है, थोड़ी सी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। आप लाइकेन के बारे में इतना याद रखेंगे कि सहजीवी पौधा है, कवक और शैवाल के मध्य की कड़ी है, क्लोरोफिल इसमें नहीं पाया जाता, और एक इंपॉर्टेंट चीज आप याद रखना कि सड़ी गली लकड़ियों में ये पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक खेजड़ी वृक्ष बहुत ज्यादा पूछा जाता है आपसे, इसलिए इसके बारे में थोड़ी सी आपको बता देता हूं। खेजड़ी वृक्ष भारत के थार मरुस्थल में पाया जाता है, है ना। भारत में जो थार मरुस्थल है वहां पर यह खेजड़ी वृक्ष पाया जाता है। इसकी जड़ें गहरी होती हैं, इसकी लकड़ी में दीमक नहीं लगता। जो दीमक होता है ना, दीमक लग जाता है लकड़ी में, है ना, तो इसकी लकड़ी में दीमक नहीं लगता। इसकी फली का जो उपयोग है वो सब्जी के तौर पर किया जाता है। इसकी छाल का इस्तेमाल दवाई बनाने के काम किया जाता है। और ये एक छायादार वृक्ष है। जैसे आपने शीशम का वृक्ष देखा है ना, तो कुछ कुछ ऐसा ही वृक्ष होता है ये खेजड़ी का वृक्ष, है ना, जो कहां पर पाया जाता है? भारत के थार मरुस्थल में। दीमक इसमें नहीं लगता है। इसकी पत्तियों का सब्जी के तौर पर प्रयोग किया जाता है, इसकी छाल का दवाई के तौर पर प्रयोग किया जाता है, है ना। चलिए यूकेलिप्टस के बारे में जान लेते हैं। यूकेलिप्टस भी एक पौधा है, तो पारिस्थितिकी तंत्र का आतंकवादी इसको कहते हैं, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि पारिस्थितिकी तंत्र है जो है हमारा, उसका आतंकवादी कौन है? तो यूकेलिप्टस है। जल का उपयोग ज्यादा करता है ये तथा आसपास की जमीन को बंजर बना देता है, है ना, और इसीलिए इसको आतंकवादी कहते हैं, है ना। पारिस्थितिकी तंत्र का आतंकवादी कौन है? यूकेलिप्टस। बरगद की बात कर लेते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा हो गया, बरगद की पेड़ की बात कर लेते हैं तो इंपॉर्टेंट है। ये छायादार वृक्ष होता है, सभी को पता है। इसके तने स्तंभ मूल जड़ें निकलती हैं, चाहे वृक्ष को सहारा देती हैं, ये सही बात है। पीपल, बरगद, नीम को पर्यावरण मित्र वृक्ष कहा जाता है। ये जो पीपल वृक्ष है और नीम का वृक्ष, इनको पर्यावरण के मित्र कहा जाता है। तो ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है इसके बारे में। पीपल की अगर बात करें तो 24 घंटे ऑक्सीजन देने वाला वृक्ष है, इसलिए इसकी वो ज्यादा की जाती है।
है ना। छायादार पौधा है, सभी को पता है। पीपल के जड़ का विस्तार दूर तक होता है। आपने देखा होगा गांव में जो दूर तक विस्तार होता है, जैसे पीपल का वृक्ष है यहाँ, तो आपने आप देखोगे कि लगभग लगभग 50-50 मीटर दूर तक इसकी जड़ें आपको जमीन के ऊपर भी दिख जाती हैं, है ना। तो ये इसकी खास विशेषता होती है और 24 घंटे ऑक्सीजन देता है। इसके नीचे इंसान सो सकता है, जैसे बाकी वृक्षों के नीचे हम सो नहीं सकते, लेकिन पीपल के वृक्ष के नीचे हम सो सकते हैं क्योंकि 24 घंटे ऑक्सीजन देता है। एक वृक्ष है छोटा सा क्रोटन, क्या नाम है इसका? क्रोटन। तो जैसे कोई भी पौधा अगर कहीं पर बोया जाता है उसके साथ में ये क्रोटन वृक्ष बोया जाता है। क्यों बोया जाता है? कि वृक्ष को पानी की कब आवश्यकता होती है ये बता देता है, है ना। और पानी की कमी जैसे ही होने लगेगी तो ये सूखने लगेगा। जैसे तुरंत पानी की कमी होगी तो क्रोटन सूखने लगेगा। तो वहां पर लोगों को पता लग जाता है कि क्रोटन सूख रहा है, इसका मतलब क्या है, हमारा मूल पौधा भी क्या है, वहां पर भी पानी की कमी है, तो तुरंत इसको पानी दिया जाता है, है ना। तो ये है क्रोटन वृक्ष। हमने सारे इंपॉर्टेंट वृक्षों के बारे में पढ़ लिए जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो क्रोटन हो, पीपल हो, यूकेलिप्टस, बरगद। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें दो तीन है, एक खेजड़ी, इसकी विशेषताएं आप याद रखना, घटपर्णी, लाइकिन और एक रेगिस्तानी ओक। चार इंपॉर्टेंट पौधे हैं जिनके बारे में हम याद रखना। ज्यादातर जो प्रश्न है वो यहीं से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों ईवीएस का ये थर्ड चैप्टर था प्लांट्स का। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। इसके अलावा अगर अभी तक आप सरकारी अध्यापक चैनल पर नहीं गए हैं तो जाकर उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। वहां पर मैथ्स PEDAGOGY का कोर्स चल रहा है। बाल विकास की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर पर दिए गए पर आप मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।